नमस्कार दोस्तों, मैं सुमित स्वर्णकार आपका स्वागत करता हूं फिर से हमारे इस चैनल पे। दोस्तों आज मैं लेकर आया हूं बहुत ही ज़्यादा एक इम्पोर्टेंट वीडियो जो आपके काम आ सकती है। दोस्तों कभी-कभी हम सोचते होंगे कि जो हमारे व्हाट्सएप में ग्रुप है, है ना, उसमें बहुत सारे पार्टिसिपेंट्स हैं और उसमें बहुत सारे लोगों के Contacts हैं। तो कभी-कभी हमको भी इन सारे Contacts को हमको मार्केटिंग पर्पस के लिए यूज करना होता है कि हम अपना कुछ प्रमोशन उनके साथ शेयर कर सकें। तो उसमें क्या हो जाता है, हम एक एक करके अगर व्हाट्सएप के नंबर को सेव करें तो ये बहुत ज़्यादा टाइम कंज्यूमिंग वाला पार्ट हो जाता है। तो आज की इस वीडियो में हम देखेंगे कि किस तरीके से हम Whatsapp Group के सारे नंबर को एक छोटे से तरीके को यूज करके हम excel sheet में ला सकते हैं और उसको यूज कर सकते हैं हमारे प्रमोशन के लिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। तो सबसे पहले हम आ जाएंगे यहाँ पर हमारे व्हाट्सएप पे। आपको क्या करना है, आपको व्हाट्सएप को वेब में खोलना है। मोबाइल में ये काम फीचर काम नहीं करेगा। आपको व्हाट्सएप को वेब में खोलना है। आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पर डाला है web dot WhatsApp dot com और यहाँ पर मैंने इसको खोल रखा है। फिर मैंने एक ग्रुप को चूज किया, आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर एक ग्रुप है। फिर आपको क्या करना है, ग्रुप का जो नाम है ना उसके नीचे जो बहुत सारे नंबर लिखे हुए हैं यहाँ पर रहते हुए आपको राइट क्लिक करना है। जब आप राइट क्लिक करेंगे तो एक ऑप्शन दिखेगा आपको इंस्पेक्ट, यहाँ पर क्लिक करेंगे तो जब आप ये इंस्पेक्ट क्लिक करेंगे आप देखेंगे कि आपका एक ऑप्शन ओपन होगा और उसके बाद हम अपना काम आगे करेंगे। तो यहाँ पर आप देखिए कि जो हमने इंस्पेक्ट किया एक पोर्शन उसमें हाईलाइट होके, ये जो आप देख पा रहे हो ये पोर्शन हाईलाइट होके सिलेक्ट हो गया है। सिंपली यहाँ से आपको कॉपी कर लेना है कंट्रोल सी दबा के। अगर आप गौर से देखोगे तो यहाँ पर बहुत सारे मोबाइल नंबर वगैरह दिए गए हैं। अब हम आते हैं हमारे अगले स्टेज की तरफ। अगला स्टेज क्या होगा, हमको खोलना पड़ेगा नोटपैड और हम आ जाएंगे नोटपैड में। तो चलिए मैं आपको स्क्रीन को ले चलता हूँ नोटपैड की स्क्रीन पे। तो ये आप देख पा रहे होंगे ये हमारा नोटपैड हो गया। यहाँ पर मेरे को क्या करना है, उसे पेस्ट करना है कंट्रोल we दबा के। तो आप देखिए यहाँ पर हमारा ये हमने ले आया नोटपैड में कॉपी पेस्ट करके। यहाँ पर एक काम कर सकते हैं, अपनी स्टार्टिंग में आ जाते हैं एकदम। यहाँ पर स्टार्टिंग में देखिए कुछ टेक्स्ट है, इतने को पहले आप डिलीट मार लीजिए। उसके बाद आप क्या कीजिए, कंट्रोल एफ, जी हाँ कंट्रोल एफ करके आप सर्च कीजिए क्लास और फिर इसको सर्च कीजिए फाइंड नेक्स्ट। तो ये देखिए आपको यहाँ पर क्लास दिख गया, ठीक है। अब इसको क्लोज कर दीजिए। यहाँ क्लास के बाद से ही, यहाँ क्लास के बाद से आपको क्या करना है, यहाँ पर एक आपको एक डबल कोट दिख रहा होगा इन्वर्टेड कॉमा वाला, है ना, तो इसी को आप यहाँ पर सिलेक्ट कीजिए और यहाँ से पूरे लास्ट तक आप आ जाइए और इसको भी दोबारा से डिलीट मार दीजिए। ये हमने डिलीट क्यों किया, क्योंकि ये जो हमने कॉपी पेस्ट किया यहाँ पर हर एक कॉन्टेक्ट दो बार कॉपी हो जाता है। ये व्हाट्सएप का अपना प्रोग्रामिंग है। तो यहाँ पर हमने क्या किया, अब आप देखोगे हमने सारे Contacts को यहाँ पर फिल्टर कर लिया, ये सारे हमारे Contacts आ गए। अब हमको क्या करना है, अब हमको चले जाना है एकदम स्टार्टिंग पे।
एकदम स्टार्टिंग पे चले जाना है हमको। एंड उसके बाद आप देखोगे कि यहाँ पर हर एक नंबर के आगे प्लस नाइन वन लगा हुआ है और फिर चार डिजिट है, फिर स्पेस है, फिर तीन डिजिट, फिर स्पेस, फिर तीन डिजिट, फिर कॉमा, फिर स्पेस, इस तरीके से इसका स्ट्रक्चर है। तो हमको क्या करना है, सबसे पहले ये जो प्लस नाइन वन और स्पेस है इन सबको हम रिमूव कर लेंगे। तो हम क्या करेंगे, कंट्रोल एच करेंगे और यहाँ पर find what plus nine one और स्पेस, इसको फाइंड करना है और इसको रिप्लेस कर देना है नथिंग, यहाँ पर हम कुछ भी नहीं डालेंगे और इसको हम रिप्लेस ऑल कर देंगे। तो आप देखोगे कि जितने भी प्लस नाइन वन थे वो सारे के सारे वहाँ से हट चुके हैं। अब दूसरा आप एक चीज देखिए कि ये जो नंबर है, हर एक नंबर में यहाँ पर क्या है, आपको स्पेस देखने को मिल रहा है। तब नेक्स्ट हम क्या करेंगे, हम आ जाएंगे एकदम स्टार्टिंग में और फिर से करेंगे कंट्रोल एफ और यहाँ पर हम क्या करेंगे, हम एक स्पेस देंगे, सॉरी माफ कीजिए, कैंसिल कीजिए, हम करेंगे रिप्लेस। तो कंट्रोल एच, कंट्रोल एच करके हमने रिप्लेस का डायलॉग बॉक्स ओपन किया और यहाँ पर हम डालेंगे एक सिंगल स्पेस कि अगर जहां भी इसमें सिंगल स्पेस मिले इसको रिप्लेस कर दें नथिंग के साथ, मतलब कुछ भी नहीं रहेगा, और हम कर देंगे इसको रिप्लेस ऑल। तो देखिए सारा स्पेस कट चुका है, ठीक है। इसके बाद हम क्या करेंगे, इसको क्लोज कर देंगे। तो यहाँ तक आप देखिए हमने क्या किया, हमने हमारे इस नोट शीट में सारे के सारे कॉन्टेक्ट ले आए, और लेकिन यहाँ पर एक है कॉमा। ये कॉमा बहुत ही जरूरी है क्योंकि ये हमको काम आएगा जब हम इसको एक्सेल में कॉपी करेंगे, एक्सेल में इंपोर्ट करेंगे। तो चलिए मैं आपको एक्सेल में लेके चलता हूँ। पहले इस फाइल को सेव कर देते हैं, इस फाइल को हम डेस्कटॉप पे सेव कर देते हैं। तो हमने इसको सेव कर दिया कंट्रोल एस करके, और इसका नाम हम दे देते हैं टेस्ट। डेस्कटॉप पे मैंने इसको सेव कर दिया और मैंने इसका नाम दे दिया टेस्ट और इसको मैं कर दिया सेव। अब आते हैं दोबारा से अपने हम excel sheet में। अब यहाँ पर अगर मैं उस चीज को कॉपी करके पेस्ट करूं, तो चलिए मैं आपको कॉपी करके पेस्ट करके दिखाता हूं। मैंने जो हमने कॉन्टेक्ट कॉपी किए थे उस नोट शीट में, उसको अगर मैं यहाँ पर अगर पेस्ट करूं तो आप पाओगे कि एक सिंगल सेल में सारे के सारे नंबर आ गए, जो कि हमारा पर्पस फुलफिल नहीं कर रहा है। तो हम क्या करेंगे, इसको डिलीट करते हैं और फिर यहाँ पर एक्सेल में एक ऑप्शन आपको मिलेगा ऊपर में डेटा का, डेटा ऑप्शन में जाएंगे, फिर आपको एक ऑप्शन मिलेगा फ्रॉम टेक्स्ट, इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर हम अपनी उस फाइल को बताएंगे जो फाइल हमने सेव करी थी। तो जैसे हमने ये टेक्स्ट वाली फाइल, सॉरी माफ कीजिएगा, टेस्ट वाली फाइल हमने सेव की थी, इसको हमने इंपोर्ट करना है, हमने इंपोर्ट किया। इंपोर्ट करने के बाद हमको क्या करना है, सिंपली यहाँ पर करना है नेक्स्ट, और यहाँ पर हमको ऑप्शन बताना है कि कॉमा, कि आपको इस शीट में जहां कहीं भी कॉमा दिखे आप उसको एक सेपरेट कॉलम में उस फिगर को डाल दो। तो जैसे आप नीचे एक डेमो देख पा रहे होंगे, यहाँ पर इस तरीके से कुछ करेगा। हमने कॉमा में क्लिक किया और फिर इसको नेक्स्ट कर दिया। नेक्स्ट करने के बाद आपको क्या करना है, इसको फिनिश कर देना है। और यहाँ पर ये पूछा कि हम आपके इस excel sheet में कहाँ पर उस डेटा को डालें, तो हमने यहाँ पर A one sheet choose, A one की सेल चूज की हुई है, यहीं पर इसको ओके कर देते हैं।
तो देखिए सारे के सारे नंबर अलग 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 कॉलम में आ गए हैं। लेकिन ये भी हमारा पर्पस फुलफिल नहीं कर पाएगा, क्योंकि जब हम मार्केटिंग पर्पस के लिए इसको यूज करते हैं तो हमको सारे के सारे नंबर इस तरीके से कॉलम वाइज चाहिए होते हैं। तो अब हम क्या करेंगे, अब यहाँ पर हम इन सारे कॉन्टेक्ट को सिलेक्ट करते हैं। हमने शिफ्ट दबाया, कंट्रोल दबाया और राइट एरो उसको दबाया, तो ये लास्ट तक सारे कॉन्टेक्ट जितने भी है सबको सिलेक्ट कर लेता है। फिर हमने कंट्रोल सी से इसको कॉपी किया और हम दोबारा से आ जाएंगे हमारे फर्स्ट जगह पे। Let's suppose मैं आ गया ए थ्री सेल पे और यहाँ पर रहते हुए मुझे करना है पेस्ट स्पेशल। तो मैं क्या करूंगा, control alt V, V for victory, control alt V, ये मैंने प्रेस किया तो यहाँ पर आ जाएगा मेरा पेस्ट स्पेशल का डायलॉग बॉक्स। यहाँ पर लास्ट में एक ऑप्शन है ट्रांसपोज। ट्रांसपोज क्या करता है, वर्टिकल को हॉरिजॉन्टल और हॉरिजॉन्टल को वर्टिकल फॉर्म में कॉपी पेस्ट करने में काम आता है। मैंने ट्रांसपोज करके इसको ओके किया तो ये देखिए ये हमारे सारे कॉन्टेक्ट जो हैं ये हमारे एक अलग अलग रो वाइज में आ गए हैं। अब हम क्या करते हैं, इसको डिलीट मार देते हैं और फिर अब इट में भी पॉसिबल कि इन कॉन्टेक्ट में शायद कोई डुप्लीकेट नंबर हो, तो हम क्या करेंगे, हम इस ए वाले कॉलम को सिलेक्ट करेंगे और फिर यहाँ डेटा टैब में जाएंगे, फिर यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा आपको रिमूव डुप्लीकेट्स, इसको हमने सिलेक्ट किया और ओके कर दिया। तो देखिए यहाँ पर ये बोल रहा है कि सिर्फ one duplicate value found and removed, तो टोटल 188 यूनिक नंबर हमको मिल गए। तो देखिए दोस्तों ये रही आपकी शीट। अब आप इस शीट को जैसे चाहें वैसे यूज कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ आपको हमारी आज की वीडियो बहुत अच्छी लगी होगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको प्लीज़ अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। ऐसे ही वीडियो के लिए दोबारा मिलते रहेंगे, उसके लिए बेल आइकन को प्रेस भी जरूर करें। मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।